वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to study for civil services. I am Ichha Mishra और ये वीडियो series हमारी चल रही है UPPCS mains के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनसे संबंधित हम क्वेश्चंस कर रहे हैं। ये series बाइलिंगुअल है, अगर आप हिंदी मीडियम के हैं या इंग्लिश मीडियम के, दोनों लोग ही इससे बेनिफिट ले सकते हैं। एंड इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, आप UPPCS की कंप्लीट तैयारी करने के लिए PCS, RO, ARO, BEO के लिए हमारे क्रैश कोर्सेज चल रहे हैं, उसको ज्वाइन कर सकते हैं और पूरी तैयारी करके सिलेक्शन प्राप्त कर सकते हैं। साथ में BPSC, UKPSC और HCS से संबंधित भी कोर्सेज चलाए जा रहे हैं, तो आप डेफिनेटली उनको ज्वाइन कीजिएगा और उनसे लाभ लीजिएगा। इनसे संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ ही अगर आपने अभी तक फ्री टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि चैनल से संबंधित सभी अपडेट्स आपको यहाँ पर ईजिली मिल जाएंगे, राइट। तो आइए अब हम देखते हैं अपने आज का प्रश्न। आज जो हम एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो क्या है? Discuss the impacts of climate change on the monsoon pattern in India. भारत में मानसून पैटर्न पर जलवायु परिवर्तन के प्रभावों पर हमको चर्चा करनी है, राइट। तो हम अब इसमें इंट्रोडक्शन क्या देंगे? इंट्रोडक्शन हम ये देंगे कि कैसे जो climate change है वो प्रभावित कर रहा है, दुनिया भर को इम्पैक्ट कर रहा है। तो उससे संबंधित हम चाहें तो climate change की डेफिनेशन दे सकते हैं या कुछ डेटा दे सकते हैं। इस तरह से हम लिख सकते हैं, राइट। मैंने आपको ऑलरेडी बताया है एक अच्छा इंट्रोडक्शन क्या होता है, या तो डिफाइन कर दीजिए आप टर्म को या कुछ डेटा दे दीजिए। इस तरह से इंट्रोडक्शन ईजी हम ईजिली स्टार्ट कर सकते हैं। अदरवाइज स्टार्ट करने के, एक अच्छा इंट्रोडक्शन बनाने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, लेकिन ये मोस्टली इसको फॉलो किया जाता है और इसमें अच्छे मार्क्स भी मिल जाते हैं। तो climate change क्या, इंट्रोडक्शन क्या लिखा? Climate change has been impacting almost every climatic system across the globe and the monsoon pattern in India has been impacted by it. तो ये हमने नॉर्मल सी बात लिखी हुई है, नॉर्मल इंट्रोडक्शन है हमारा कि क्लाइमेट जो जलवायु परिवर्तन है ये दुनिया भर में लगभग हर जलवायु प्रणाली पर नकारात्मक असर डाल रहा है और ऐसा ही भारत के मानसून पैटर्न पर भी हो रहा है इसका असर। और रिसेंट फिर हमने डेटा से बताया हुआ है, रिसेंटली एक शोध हुआ, एक रिसर्च हुई जिसमें बताया गया कि ग्लोबल वार्मिंग जो है ये ट्रिगर कर रही है climate change को और इसकी वजह से फ्लक्चुएशंस जो है वो मानसून में हो रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा कोई कॉन्क्रीट डेटा नहीं था, लेकिन अगर आप ऐसे भी लिखेंगे तो भी वो सही कंसीडर किया जाएगा, राइट। तो ये हमारा इंट्रोडक्शन हो गया। अब मेन बॉडी का जो पार्ट आएगा तो उसमें आपको बेसिकली इम्पैक्ट्स लिखने हैं, क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है मानसून पैटर्न पर climate change का, ठीक है। पहला इम्पैक्ट क्या है? पहला इम्पैक्ट हो जाएगा Increase in frequency and duration of dry spells, यानी कि जो सूखा होता है इसकी आवृत्ति बढ़ गई है और अवधि भी इसकी बढ़ गई है। और इसमें हम डेटा बताएंगे कि आईएमडी की, आईएमडी जो होता है इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट, इसकी जो रिपोर्ट है इसके हिसाब से क्या कहा गया है, 2022 जो है ये सेकेंड हाईएस्ट एक्सट्रीम इवेंट्स इसमें देखे गए हैं 1902 के बाद, ठीक है। और क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, जो मानसून बर्स्ट है वो भी, जो मानसून आ रहे हैं वो काफ़ी देर से आ रहे हैं। उसके बाद क्या हो रहा है, मानसून वेरिएबिलिटी भी देखने को मिल रही है, यानी कि मानसून परिवर्तनशीलता, राइट। ये हिंदी में आप देख सकते हैं। लिखा हुआ है कि 2022 में मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान और महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में अधिक वर्षा दर्ज की गई थी, जबकि पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार में सामान्य बारिश नहीं देखी गई थी, ठीक है। तो ये वेरिएबिलिटी भी हमको देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर अगर आपको किसी भी पॉइंट आप मेंशन कर रहे हैं कोई भी इम्पैक्ट का या किसी भी general आंसर में, तो अगर आप वहाँ पर अपना आंसर एग्जाम्पल से वहाँ पर ऐड करेंगे तो डेफिनेटली आपका उस आंसर की वैल्यू ऐड हो जाएगी, ठीक है, वैल्यू एडिशन हो जाएगा। तो कहीं पर भी आप कर पा रहे हैं तो ज़रूर कीजिएगा एग्जाम्पल्स को ऐड। उसके बाद क्या इम्पैक्ट देखा गया है, लिखा है जलवायु परिवर्तन के प्रभाव के कारण 2022 में वर्षा में एक क्षेत्रीय और अस्थायी परिवर्तनशीलता रही है। तो 2022 का डेटा हमारे पास है, उससे हमको पता चला है कि जो, अ, बारिश हुई है ये काफ़ी ज़्यादा इसमें अस्थिरता देखी गई है, अस्थायी बारिश रही है, ठीक है। ये भी जलवायु परिवर्तन के प्रभाव का ही कारण रहा है। उसके बाद एक ही दिन में अत्यधिक वर्षा की अधिक घटनाएं आकस्मिक बाढ़ जो फ्लैश फ्लड्स होते हैं उसका कारण बन जाती हैं। जैसे एग्जाम्पल्स कहाँ कहाँ के हैं, मुंबई, केरल, चेन्नई, यहाँ पर हम फ्लैश फ्लड्स भी देखते हैं क्योंकि एक ही दिन में बहुत ज़्यादा रेनफॉल हो जाती है। इसके परिणाम स्वरूप भूस्खलन जैसी अन्य आपदाएं भी उत्पन्न हो जाती हैं, यानी कि लैंडस्लाइड्स जैसी समस्याएं भी हो जाती हैं। और साथ में जो ये अर्बन एरियाज़ हैं यहाँ पर और भी फैक्टर्स होते हैं फ्लैश फ्लड के, लेकिन एक रीज़न ये भी है, ठीक है। एक रीज़न ये भी है कि वहाँ पर जो ड्रेनेज है वो प्रॉपर नहीं है, ठीक है। जब प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम नहीं होगा तो बारिश हो रही है तो वो ऑब्वियस है कि वहाँ पर फ्लैश फ्लड जैसी कंडीशन हो जाएगी, क्योंकि पानी वहाँ से बह ही नहीं पा रहा है, राइट। उसके बाद देखते हैं क्या लिखा हुआ है। एक इम्पैक्ट जो और बहुत इंपॉर्टेंट है वो क्या है, मानसून में परिवर्तनशीलता से देश में फसल प्रणालियां जो हैं इन पर भी नकारात्मक प्रभाव हम देख रहे हैं। और जो खरीफ का मौसम है इसमें लगभग पूरी तरह से मानसून पर ये निर्भर रहता है। और सितंबर में अगर भारी बारिश हो जाती है तो इससे मूंगफली, उड़द, सोयाबीन और मक्का जैसी जो छोटी अवधि की खरीफ फसलें होती हैं इनकी पैदावार जो है वो प्रभावित होती है और कम हो जाती है, राइट। तो एग्रीकल्चर पर भी हमको इसका प्रभाव दिख रहा है क्योंकि India में जो कृषि है वो किस पर निर्भर है, मानसून पर निर्भर है, राइट।
देन जो भी इम्पैक्ट थे वो हमने देख लिए हैं, इंपॉर्टेंट सारे इम्पैक्ट्स हमने डिस्कस कर लिए हैं। आप अपनी तरफ से चाहें तो और ऐड कर सकते हैं और चाहें तो आप कमेंट कर कर बता भी सकते हैं कि जो इम्पैक्ट्स हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, राइट। तो दूसरे बच्चों का भी इसमें बेनिफिट हो जाएगा। तो अगर आपको कोई और पॉइंट याद आ रहा है तो ट्राई कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा उसको। उसके बाद हम अपने कंक्लूजन पर आते हैं। कंक्लूजन में हम क्या लिख सकते हैं? उपरोक्त से मानसूनी पैटर्न पर जलवायु परिवर्तन के निश्चित प्रभाव का भी पता चलता है, जहां मानसून अब अधिक अनिश्चित और अप्रत्याशित हो गया है। इससे कृषि और भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए खतरे की स्थिति उत्पन्न हो रही है। देखिए, कृषि पर उत्पन्न हो रही है, साथ में भारतीय अर्थव्यवस्था पर भी उत्पन्न हो रही है, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट है, राइट। जब एग्रीकल्चर प्रोडक्शन नहीं होगा प्रॉपर तो रॉ मटेरियल नहीं होगा, तो आगे की जो चीज़ें हैं सप्लाई चेन वो बाधित हो जाएंगी। इस कारण सरकार को इसके प्रभावों के नियंत्रण की दिशा में अपने प्रयासों को तेज करना चाहिए और साथ ही जलवायु परिवर्तन की जो भी चुनौतियां हैं उनको दूर करने के लिए वैश्विक प्रयास भी किए जाने चाहिए। देखिए, अब हमें जब भी अपना कंक्लूजन लिखना है तो उसमें हम वे फॉरवर्ड और कंक्लूजन अलग-अलग नहीं लिखा जाता है, ठीक है। आप चाहे वे फॉरवर्ड लिखें या कंक्लूजन। और एक अच्छा तरीका ये भी हो सकता है कि आप अपने कंक्लूजन में जो लिख रहे हैं उसमें एक दो वे फॉरवर्ड वाले जो मेजर्स हैं उनको डाल दें, राइट। तो इसमें जैसे यहाँ पर नहीं मेजर्स डाले गए हैं, लेकिन अगर आप अपनी तरफ से चाहें तो डाल सकते हैं। जैसे हम टेक्नोलॉजी का अच्छा यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। टेक्नोलॉजी को अगर हम एग्रीकल्चर और टेक्नोलॉजी का समन्वय करवाएं, एग्रीकल्चरल में टेक्नोलॉजी को बढ़ावा दें, तो हमें मानसून की जो भी वेरिएबिलिटी है उनके बारे में भी पता चलेगा, राइट। और जो हमारे क्रॉप्स हैं जो उगाए जा रहे हैं, जैसे खरीफ की फसलें जो प्रभावित हो जाता है जिनका प्रोडक्शन, वो प्रभावित नहीं होगा। इस तरह से हम अपना वे फॉरवर्ड भी कंक्लूजन में ऐड कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको कोई गवर्नमेंट की योजना याद आ रही है और आप यहाँ पर जैसे मेंशन करना चाहते हैं कंक्लूजन में, तो उसको भी कर सकते हैं। जैसे इस जो गवर्नमेंट योजनाएं चला रही है इसका प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन हो तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। इस तरह से भी आप अपने आंसर को कंक्लूड कर सकते हैं, राइट। तो ये हमने यहाँ पर देख लिया है, ये हमने आज का क्वेश्चन डिस्कस कर लिया। कोई अगर आपका सवाल है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट कर कर। हम अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you so much.